तो हाई गाईज मैं हूँ इसका समा और आज हम सॉल्फ करेंगे कोर्ट फोर्सेस राउंड 719 डिविजिन थरीका वेस्चिन डी सेम डिफरेंसेस तो यह क्वेस्चिन जो है सबसे पहले आप आके यहां से एक बार पढ़ कुछ से जरूर दी जाए ठीक है चोटा सा क्वेश्चन है प्यारा सा क्वेश्चन है आईए जानते ही क्वेश्चन में दिया क्या है उसके अबाद हम क्वेश्चन को सॉल्फ करेंगे question में क्या दिया है question में हमें एक array दिया हुआ है इसका size n है इसका जो elements है हमें sub input में दिया हुआ है हमें ये बताना है कि इस array में ऐसे कितने पहर है जिनका a of j minus a of i is equal to j minus i ऐसा होना चाहिए j जो है वो i से बड़ा होना चाहिए j आपका और कुछ नहीं index है ठीक है जो j जो है वो आपका i से बड़ा होना चाहिए तो हमें यही बताना है कि i से कितने pair exist करते हैं i और j के जिसके लिए ये वाला जो condition है ये हमारा satisfied है ठीक है a j मतलब j पोजिशन पर array a में कौन से element है ठीक है ये बताने तो भाईय अगर आप दिखो यार इसमें क्या कर सकते हैं कि इसमें दो loop चला क्या आप कर सकते हैं ठीक है दो loop मतलब एक के अंदर एक ठीक है एक के अंदर एक दो loop चला है तो इससे लेकिन क्या होगा इससे आपका क्या observation था आइए जानते हैं तो देखो equation क्या है a of j minus a of i is equal to j minus i ठीक है तो इसको यहां लिख दे रहा हूँ a of j minus a of i is equal to j minus i ठीक है तो अगर इसको फड़ा फिर करें तो यहां देखें क्या हो जागा यह a of j minus j is equal to a of i minus i आपको यह देख रहा है simple सा इसको इधर लेगा है तो यह हमारा equation बन रहा है same equation कोई दिक्कत नहीं है तो एक सीज़ यहां पर notice किजिए a of j minus j a of i minus i दिख रहा है नए a of j minus j a of i minus i यह दोने equal to j मतलब क्या कहने है क्या मतलब है कि अगर जो हमारा array ठीक है जो हमारा array है इसका index one होगा इसका index two होगा इसका index three होगा इसका index. files through तो हम यहां प्रते है इसका पोजिशन से इह Mouse कर रहे है ठीक है यह तो यह मानलो LHS हो गया और यह RHS हो गया, ठीक है तो हमें LHS में क्या भरने, गर हम कोई b히 यहाँ इस array में से तरह हम हम जे select करेंगे, ठीक है तो LHS में क्या हाँगा, वो element minus उसका position ठीक है, अगर मानलो first element select करते है ठीक है, या RHS के लिए भी सेम ठीज है ठीक है अगर फर्स्ट एलिमेंट होता है अगर फोर्थ एलिमेंट सेलेक्ट होता है तो कोई भी अगर फोर्थ एलिमेंट सेलेक्ट कर देज़ें अगर आपको अगर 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 फोर्थ यहीं अगर फोर्थ यहीं करना तो हमारा यह एरे हो गया हम इससे सारा हम सारा नकाल सकते हैं तो मालो वह करने के बार टो कि एक मिलता है इसका मालो जी मिलता इस होता, E के बराबर होता और G के बराबर होता है तो A is equal to C which is equal to E which is equal to G, ठीक है, तो थाकर ऐसा होता है, तो देखिए हम इन सब का पयर बना सकते हैं आपस में इन सब का हम आपस में pair बना सकते हैं ठीक है तो pair बना चाहरा होता है, total number 2 3 by 2 तो यह कितना हो गया 2 हो जाता है total 6 pair बandता है इसमें 6 pair बandता अब मालो b और d equal होता है अगर b और d equal होता तो यही फर्मल लगाते है तो इससे 1 आता है total भी कितना हो रहा 6 plus 1 चाल रहा ठीक है d और d equal होता अगर f किसी के equal नियोता है अब जैसे लहसमें पर रहे है अगर इसको भी लहाता ना आ अगर लाव सिंपल सा था तो आयो मैं इसका कोड दिखा देता हूं कोड देखने से पहले अगर आप GFG से कोई कोर्स लना चाहेंगे ठीक है चाहें राइब हो या ऑनलाइन हो बहुत सारे कोर्सेस आप चेक कर सकते हैं इंटर्वी प्रेपरेशन के लिए और देख सकते हैं यहां पर जैसे आपको सब क सब्सक्ष से अब हैए अब को बना लिया है किस लिए अए आगे देखो काम की हगा सबसेब इंप्लो और हर जो इसका जो एलिमेंट है माइनस उसका इंडेक्सिंग जो एलिमेंट है माइनस उसका इंडेक्सिंग यहां पर जरूरी नहीं कि आप प्लस वन करें ठीक है आप जीरो बेस इंडेक्सिंग भी ले सकते हैं से मांसर आगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है तो यही चीज़ है इसको आप करते हो कि कौन सा हो रहा है जैसे मानलो जो अ उसका आप समें यहां पर ऊह 와 हो रहा है वही फर्म और o तो यह चीज है तो इसका पेर बन रहा है और लास्ट मांसर प्रिंट हो जा रहा है तो यही था तो आज की वीडियो में तो इतना ही तप्रे धन्यवाद ध्यान रखे सेफ नहीं मिलते हैं लिए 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 और बैबाइ Enrol now for the best in industry data structures in algorithm course, DSA Self-based with highly organized content and access to premium video lectures recorded by Mr. Sandeep Jain himself, covering all the important DSA topics along with more than 200 plus algorithmic problems of varying difficulty which will keep your brain always drilling deeper into concepts and don't worry if your code lets you down sometimes. a customized hint section is always there to help evaluate yourself with the periodic contests and become the DSA expert these companies want take charge now and make DSA your biggest strength with us